Friends, welcome to my channel. मैं आपकी होस्ट mamta मलिक। आज आपके लिए जो रेसिपी लेके आई हूँ वो लेके आई हूँ आलू बुखारे की चटनी, जो कि आप सबको बहुत पसंद आएगी और मैं आपको झटपट बनाना सिखाऊंगी। इस चटनी को आप छः महीने तक स्टोर करके रख सकते हो और आप इसकी चटनी भी बना सकते हो, इसका जैम भी बना सकते हो, मगर मैं आज आपको चटनी बनाना सिखाऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। आलू बुखारे की चटनी बनाने के लिए हमने आधा किलो आलू बुखारे लिए हैं, जिनको हमने धोकर सुखाकर रख लिया है और साथ में हमने एक कटोरी शुगर की ली है और चार चम्मच हमने मगज के लिए हैं। मसालों में हमने लिया है नमक लिया है और भुना हुआ जीरा लिया है और हमने काला नमक लिया है और देगी मिर्च ली है। सबसे पहले हम अपनी गैस ऑन करेंगे, जब मगज डालेंगे हम अच्छे से रोस्ट करेंगे। मगज रोस्ट हो गए, अब इसे हम निकाल लेंगे। अपने आलू बुखारों की कटिंग करेंगे। देखिए हमारी आलू बुखारे की हमने कटिंग कर ली है। अब इसे हम मिक्सी में मैश करेंगे। देखिए हमारा आलू बुखारा बिल्कुल अच्छे से मैश हो गया है। हमारा आलू बुखारा बिल्कुल मैश हो गया है। अब इसकी हम चटनी बनाएंगे। सबसे पहले हम अपनी गैस ऑन करेंगे। अब इसके अंदर हम अपनी आलू बुखारे की पेस्ट डालेंगे। चार से पाँच मिनट तक इसको हम अच्छे से पकाएंगे। इसके अंदर हम अपनी एक कटोरी शुगर डालेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अपने हम मसाले ऐड करेंगे। चम्मच हम नमक डालेंगे, चम्मच हम भुना हुआ जीरा डालेंगे, एक चम्मच हम काला नमक डालेंगे, चम्मच हम देगी मिर्च डालेंगे। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब तीन से चार मिनट के लिए इसको हम अच्छे से कुक कर लेंगे और इसको हल्के हाथ से चलाते रहेंगे ताकि नीचे ना लग जाए। तो फ्रेंड्स देखिए हमारी चटनी बिल्कुल रेडी हो गई है। गैस बंद कर देंगे और अपने इसके अंदर मगज़ डाल देंगे। इसके अंदर हम अपने चार चम्मच मगज़ डाल देंगे। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स हमारी चटनी की कलर कितना अच्छा आया है। इसे हम सर्व करेंगे। तो मेरी आलू बुखारे की चटनी की रेसिपी कैसी लगी है? अगर आपको अच्छी लगी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं और मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और मुझे सपोर्ट करें। Thank you.